Good evening everyone, welcome to Nimbus Learning powered by engineers academy. जैसा कि आप लोगों को पता है, अपन यहाँ पे B M C के क्वेश्चन सीरीज चला रहे थे, ठीक है। आज हमारा है फोर्थ सेशन, राइट। क्वेश्चन हम कवर कर चुके हैं अब तक क्वेश्चन नंबर तिरानवे तक, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो फटाफट से शेयर कर दीजिए लिंक को अपने दोस्तों के बीच में, ताकि हम नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो शुरू कर पाए। क्वेश्चन तिरानवे तक हम कर चुके थे और मोस्ट ऑफ the topic हम कंप्लीट कर चुके थे, राइट। टिम्बर हमारा चल रहा था। Good evening Vivek, good evening. Right, timber अपना चल रहा था। टिम्बर के कुछ क्वेश्चन और अपने जो है वो रिमेन है, तो अपन उनसे आज स्टार्ट करेंगे। टिम्बर के बाद अपना पेंट है, कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी है और मिसलेनियस है, इनको आज हम कवर करेंगे, राइट। और जो अपना नेक्स्ट सेशन होगा उसके अंदर अपन जो क्यूमुलेटिव है सारे चैप्टर्स का उनको करेंगे, राइट। तो अपना जो सेशन नेक्स्ट है वो अपना परसों होगा और कल अपना तूफानी सीरीज होगा, राइट। तो अपन यहाँ पर शुरू करेंगे। क्वेश्चन नंबर तिरानवे हम लोग डील कर चुके थे कल, राइट। तो क्वेश्चन नंबर चौरानवे आप लोगों के सामने है। I think आप लोगों को क्लियरली विजिबल होगा, ठीक है। जो लोग ऑनलाइन आ गए हैं एक बार कंफर्म कर दें, आवाज और वीडियो प्रॉपरली सभी को है क्लियर? एक बार क्लियर कर दें, आवाज और वीडियो प्रॉपरली सभी को क्लियर आ रहा है? तो क्वेश्चन नंबर चौरानवे आप लोगों के सामने है, आप लोगों की स्क्रीन पर है, पढ़िए और बताइए क्वेश्चन नंबर चौरानवे के लिए क्या करेक्ट आंसर आना चाहिए। टिम्बर के ही कुछ क्वेश्चन आपके रिमेन थे, तो वो हम शुरू करेंगे। चलिए, बहुत बढ़िया Vivek, thank you for the confirmation. शुरू करते हैं हम क्वेश्चन नंबर चौरानवे। जैसा कि आप लोग को दिख पा रहा है, क्या कहता है question? Consider the following statement. आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है और उनको आपको स्टेटमेंट के बारे में बताना है कि कौन सी करेक्ट है या कौन सी इनकरेक्ट है। Among the more common varieties of timber, ठीक है, नेमली साल, मैंगो एंड देवदार, राइट। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है साल is strongest, second है mango is least durable and third deodar is lightest. तो तीनों स्टेटमेंट के बारे में आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है या कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है। Good evening everyone, good evening.
जल्दी से जुड़ जाइए आप हमारे साथ। क्वेश्चन नंबर चौरानवे से हम आज शुरू कर रहे हैं, तिरानवे तक हम लोग अब तक कवर कर चुके हैं हमारे लास्ट थ्री सेशंस में। आज हमारा फोर्थ सेशन है बीएमसी का, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर चौरानवे से हम लोग शुरू कर रहे हैं। फटाफट से जो लोग ऑनलाइन आ गए हैं आंसर देना शुरू कीजिए। क्वेश्चन नंबर चौरानवे का विवेक शर्मा ने आंसर अपना दे दिया है, बाकी लोग जितने भी आ गए हैं शुरू कीजिए अपने आंसर्स देना। Good evening Arvind Kumar Chaurasia, good evening. देखिए यहाँ पर जो आंसर दिया है वो डी सही दिया है विवेक शर्मा ने, one two three are correct. जो साल होता है वो आपका स्ट्रॉन्गेस्ट होता है, देवदार जो होता है आपका लाइटेस्ट होता है, और जो मैंगो होता है आपका वो सबसे ज्यादा लीस्ट ड्यूरेबल होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर चौरानवे के लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number D. Good evening everyone, good evening. फटाफट से जुड़ जाइए आप हमारे साथ। क्वेश्चन नंबर चौरानवे का आंसर दे दीजिए फटाफट से जो लोग आ गए हैं। चौरानवे का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग डील करेंगे, question number ninety five. Question number ninety five आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन नंबर नाइंटी फाइव बताइए, क्वेश्चन नंबर नाइंटी फाइव के लिए क्या करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए? आपसे पूछा गया है in a tree the cambium layer is situated between. आपको पता होगा ट्री का क्रॉस सेक्शन कैसा होता है, तो आपसे पूछा गया है कि कैम्बियर कैम्बियम लेयर किन के बीच में सिचुएटेड होती है, ये आपसे पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है, आप लोगों को यदि क्रॉस सेक्शन ध्यान हो तो बीच वाला पोर्शन आपका होता है पिथ, राइट। यहाँ आपके कहीं कैम्बियम लेयर होती है, ये आपका बार्क है, आउटर बार्क या बार्क, ये आपका इनर बार्क है, ये आपकी कैम्बियम लेयर है, राइट। यहाँ पर आपका जो है वो सैप वुड होता है, ठीक है। यहाँ पर आपका हर्टवुड होता है, और ये आपका क्या कहलाता है, पिथ। तो डायग्राम से देखने के बाद आपको पता लग जाएगा। Good evening everyone, good evening. Question number ninety five हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। नाइंटी फाइव का काफी लोगों ने आंसर दे दिया है। आपकी जो कैम्बियम लेयर होती है, ये आपकी कैम्बियम लेयर है, वो किन दोनों के बीच में सिचुएटेड है? वो सिचुएटेड है आपकी इनर बार्क और सैपवुड के बीच में। तो करेक्ट ऑप्शन जो है क्वेश्चन नंबर नाइंटी फाइव के लिए वो क्या है आपका बी। चलिए, बहुत लोगों ने यहाँ पे सही आंसर दिया है। Good evening, good evening everyone, good evening. Question number ninety five हम लोग डिस्कस कर रहे थे, जिसका काफी लोगों ने सही आंसर दिया है नाइंटी फाइव का, वो है बी। चलिए नेक्स्ट है आप लोगों के सामने क्वेश्चन नंबर नाइंटी सिक्स। नेक्स्ट है आप लोगों के सामने question number ninety six. Ninety six question क्या कह रहा है? The outer protective layer of a tree is. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आउटर प्रोटेक्टिव लेयर के बारे में आपसे पूछ लिया गया है, तो जल्दी से बता दीजिए इसका क्या आंसर होगा। बड़ा ही इजी क्वेश्चन है नाइंटी सिक्स, बहुत ही इजी क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। Outer protective layer of a tree, सभी को पता होगा क्या कहते हैं उसको, बार्क। तो बड़ा ही इजी सा क्वेश्चन आ गया ये तो, क्वेश्चन नंबर नाइंटी सिक्स, बहुत ही इजी क्वेश्चन, सभी को इसका आंसर पता होगा। बहुत बढ़िया, बहुत ही तेजी से सभी के आंसर आना शुरू हो गए हैं, बहुत ही तीव्र गति से सभी के आंसर यहाँ पर आ रहे हैं। नाइंटी सिक्स का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी। चलिए, good evening, good evening Navya, good evening. Next जो क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर नाइंटी सेवन, जो क्वेश्चन है आपका, यहां से आपके क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं पेंट के, राइट। टिम्बर का पार्ट जो है हम लोग सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं। कुछ क्वेश्चन यदि अच्छे और रह जाते हैं तो अपन सेशन फिफ्थ में कंसीडर कर लेंगे, ठीक है। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, फटाफट से सभी लोग जुड़ जाइए। क्वेश्चन नंबर नाइंटी सेवन हम लोग यहाँ पे शुरू कर चुके हैं। नाइंटी सेवन बताइए, paints with white lead base are suitable for painting of. Paint जो है उसके अंदर बेस कौन सा है, व्हाइट लेड। आपसे पूछा गया है कि किसके लिए पेंट करने के लिए सुटेबल है, तो फटाफट से यहाँ पे आप आंसर बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइंटी सेवन का काफी लोगों ने आंसर दे दिया है ए, बहुत बढ़िया। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ए, व्हाइट लेड को काम में लिया जाता है वुड वर्क में, राइट। और यदि आपसे आयरन वर्क की बात की जाए तो ऑक्साइड्स ऑफ आयरन काम में लिए जाते हैं आपके आयरन वर्क में, राइट। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ए। बिल्कुल सही श्रवण कुमार, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
चलिए next is question number ninety eight. Question number ninety eight आप लोगों के सामने है। The paint which has high reflective property is. आपसे पूछा गया है कि इन चारों में से कौन सा पेंट ऐसा है जिसकी हाई रिफ्लेक्टिव प्रॉपर्टी होती है। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे के बारे में बताइए आप, क्या आंसर आना चाहिए। काफी लोग इसका आंसर दे रहे हैं सी, विवेक शर्मा ने आंसर दिया है डी। देखते हैं विवेक शर्मा कौन सा आंसर सही होगा। अट्ठानवे के लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number C, bronze paint. Bronze paint की रिफ्लेक्टिव हाई रिफ्लेक्टिव प्रॉपर्टी होती है। आपका जो सेल्यूलोज पेंट है ये आपका काम में लिया जाता है painting of cars and ships वगैरह, राइट। कैजीन पेंट जो है आपका काम में लिया जाता है, कैजीन पेंट आपका काम में लिया जाता है जितनी भी आपकी न्यू प्लास्टरिंग होती है या सीलिंग, वहां पे काम में लिया जाता है आपका कैजीन पेंट, राइट। और थर्ड है आपका डी ऑप्शन है आपका इनामेल पेंट। तो इनामेल पेंट आपका काम में लिया जाता है वुड वर्क में, राइट। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है अट्ठानवे के लिए वो है सी, ठीक है। करेक्ट ऑप्शन क्या है अट्ठानवे का? C, right. Yes Shravan Kumar, Duco paint is cellulose. चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे जिन्होंने भी सी आंसर दिया था उनका सही है, बाकी लोगों का ये आंसर गलत है। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपके सामने, question number ninety nine. Question number ninety nine, the surface of which paint can be cleaned by washing with water. आपसे पूछा गया है किस पेंट की सरफेस को वाटर से क्लीन किया जा सकता है, ये बात आपसे पूछी गई है यहाँ पर, ठीक है। पहला ऑप्शन है ऑयल पेंट, दूसरा है इनामेल पेंट, सी है इमल्जन पेंट और डी है बिटुमिनस पेंट। तो आपसे ये पूछा गया है यहाँ पर कि किस पेंट की सरफेस को वाटर से क्लीन किया जा सकता है। <clears throat> ऑयल पेंट को कैसे क्लीन करोगे भाई वाटर से? ऑयल जो है वो पेंट में घुलता थोड़ी ना है। तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन है निन्यानवे का वो है C, emulsion paint. Emulsion paint को आप इमल्जन पेंट की सरफेस को वाटर से क्लीन कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है निन्यानवे का सी, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चंस काफी देखने को मिलते हैं और बहुत ज्यादा पूछे भी जाते हैं।
नेक्स्ट है आपका question number hundred. Question number hundred आप लोगों के सामने है। The ingredient of paint which gives it the binding property and form opaque coating is. आपसे ये पूछा गया है कि पेंट के अंदर कौन सा बाइंडिंग प्रॉपर्टी इंपार्ट करता है इन चारों में से। आपसे ये पूछा गया है कि इन चारों में से कौन सा बाइंडिंग प्रॉपर्टी इंपार्ट करता है इन चारों में से और जिसकी ओपेक कोटिंग होती है। जल्दी से आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का। अभी तक तीनों ऑप्शन आ गए हैं, किसी ने ए दिया है, किसी ने बी दिया है और किसी ने सी दिया है। अभी तक कोई भी कंफर्म आंसर मेरे पास नहीं आया है। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बेस। बेस जो है उसकी बाइंडिंग प्रॉपर्टी होती है पेंट के अंदर, ठीक है। व्हीकल जो है वो सस्पेंशन का काम करवाता है, ठीक है। Vehicle is a liquid substance वो जो कि आपका सस्पेंशन का काम करवाता है, ठीक है। सॉल्वेंट जो आता है वो मिक्सिंग के काम में आता है, राइट। फिलर जो है, फिलर या एक्सटेंडर्स आपके वॉल्यूम बढ़ाने के काम में आते हैं। फिलर्स या एक्सटेंडर्स आपके वॉल्यूम बढ़ाने के काम में आते हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का वो है बेस, ठीक है। बेस की प्रॉपर्टी होती है जो क्या होती है, बाइंडिंग प्रॉपर्टी होती है और ओपेक कोटिंग होती है, राइट। चलिए next is question number hundred. नहीं श्रवण कुमार, एक बार आप वापस से चेक कीजिएगा, व्हीकल नहीं होता है बाइंडिंग का, बाइंडिंग का जो काम करता है वो बेस करता है। Question number hundred and one, एक सौ एक, extenders are added to the paint body to, extenders are added to the paint body to. Extenders आपसे पूछा गया है पेंट के अंदर क्या काम करते हैं, एक्सटेंडर्स पूछा गया है आपसे क्या काम करते हैं। अभी जैसा कि मैंने एक्सप्लेन किया था, एक्सटेंडर्स या फिलर्स इंक्रीज करते हैं वॉल्यूम को। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ एक का सिंपली आंसर हो जाएगा डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक का सिंपली यहाँ पर आंसर हो जाएगा D, extenders are added to the paint to increase the volume. चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे सभी लोग डी आंसर दे रहे हैं।
नेक्स्ट है question number one zero two. Question number one zero two आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो टू देखिए, base of a paint is, आपसे पूछा गया है कि इन चारों में से पेंट का बेस कौन सा है। क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो टू का आंसर बताइए फटाफट से। आप लोग क्वेश्चन नंबर भी मेंशन कर दीजिए करिए आंसर बताने से पहले, ताकि मैं क्लियर रहूं आप एक सौ दो के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर काफी लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो टू का आंसर बताना शुरू कर दिया है। क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो टू का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है व्हाइट लेड। अभी अभी पहला क्वेश्चन भी आया था कि बेस जो होता है वो आपका क्या होता है, व्हाइट लेड होता है। ये दोनों आपके क्या होते हैं, व्हीकल्स होते हैं, राइट। और sulphate of zinc and manganese ये आपका क्या होता है, ड्रायर होता है, राइट। और ये आपका क्या है, बेस है। तो जो करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे एक सौ दो का वो है डी, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, जिन्होंने डी आंसर दिया है उन लोगों का ये करेक्ट है। एक सौ दो का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है डी। आगे चलते हैं अपन question number one zero three. Question number one zero three paint आपका कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपका शुरू होता है ये होता है कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी से, राइट। कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है question number one zero three. The horizontal projection of head or sill beyond the face of the frame is called. The horizontal projection of head or sill beyond the face of the frame is called. मान लीजिए ये आपका सिल है तो आपसे पूछा गया है इस वाले पार्ट को क्या बोलते हैं। The horizontal projection of head or sill beyond the face of the frame, ये आपका फ्रेम है और ये पार्ट आपसे पूछा गया है कि इसको क्या बोलते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं सभी लोग आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो थ्री का। बहुत बढ़िया, यहाँ पे वन ज़ीरो थ्री में काफी लोगों ने आंसर बताना शुरू किया है। इस पोर्शन को बोलते हैं आपका हॉर्न, ठीक है, इस पोर्शन को बोलते हैं आपका हॉर्न। होल्ड फास्ट क्या होता है, जो यहाँ पर किसी भी डोर को होल्ड करने के लिए लगाया जाता है, या आप उसको क्या बोल सकते हो, उसको होल्डिंग करने के लिए जो बुल्ट या पेच कसे जाते हैं उसको बोला जाता है होल्ड फास्ट। स्टाइल्स क्या होता है, ये जो आपके वर्टिकल मेंबर है इनको बोला जाता है स्टाइल्स, ठीक है, ये आपके वर्टिकल मेंबर है इनको बोला जाता है स्टाइल्स, राइट। और लोअर जो होता है आपका वो होता है आपका वुडन स्ट्रिप काम में ली जाती है इंक्लाइंड, उसको बोला जाता है क्या? लोअर, राइट। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है एक सौ तीन का वो है ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number one zero four. Question number one zero four, the under surface of an arch is called. The under surface of an arch is called. जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर एक सौ चार के लिए क्या ऑप्शन आना चाहिए। बात कर रहे हैं ये आर्च की। The under surface of an arch is called. अरे भाई क्राउन क्यों बता रहे हो आप क्वेश्चन नंबर एक सौ चार में? जिसने आंसर दिया है सॉफिट, उसका क्वेश्चन नंबर एक सौ चार सही है। क्राउन क्या होता है आपका? Top most portion of the arch is called as crown. Top most portion of the arch is called as crown. Crown का मतलब भी आप समझते हैं ताज, तो मतलब टॉप मोस्ट पोर्शन को बोला जाता है क्या? क्राउन। हॉन्च जो होता है आपका क्राउन से लेकर के स्प्रिंगिंग तक के बीच की डिस्टेंस को बोला जाता है आपका हॉन्च, इधर साइड ऑफ, या तो इस साइड या इस साइड। सॉफिट जो होता है आपका ये वाला पोर्शन, इसको बोला जाता है सॉफिट, ठीक है। तो एक सौ चार के लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो है सी, राइट। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट जो बात कर रहे हैं अपन क्वेश्चन नंबर एक सौ पांच, क्वेश्चन नंबर एक सौ पांच, क्वेश्चन नंबर एक सौ पांच आप लोगों के सामने है। The exterior angle between outer faces of a wall is known as. The exterior angle between the outer faces of a wall is known as. Brick masonry का क्वेश्चन है, ब्रिक मैसनरी का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एक सौ पांच। Exterior angle between outer faces of wall पूछा गया है आपसे। भाई जरूरी नहीं है हमेशा सरकारी ऑप्शन सही हो, मैंने आपको बहुत बार बोली है ये चीज। सरकारी ऑप्शन तो यहाँ पे सरासर गलत है, सरकारी ऑप्शन तो यहाँ पे बिल्कुल गलत है, राइट। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है एक सौ पांच का C, exterior angle between the outer faces of wall is called as quoin, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है एक सौ पांच का वो है सी। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ छह। क्या कह रहा है एक सौ छह? As compare to stone masonry brick masonry is more. Stone masonry के कंपैरिजन में ब्रिक मेसनरी के पास क्या ज्यादा होता है? चारों ऑप्शन में बताइए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ छह के लिए as compare to stone masonry brick masonry का क्या ज्यादा होता है? ब्रिक मेसनरी की फायर रेजिस्टेंस कैपेसिटी ज्यादा होती है। कॉस्टली कहाँ होती है भाई? स्टोन कॉस्टली होते हैं बल्कि। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है एक सौ छह का ए, फायर रेजिस्टेंस। चलिए बहुत बढ़िया, इजी क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं अपन question number one zero seven. Question number one zero seven, which type of flooring is suitable for use in churches, theatres, public libraries and other places where noiseless floor covering is desired? आपसे ये पूछा गया है कि जहां पर पे नॉइजलेस अपन को चाहिए होता है वहां पे किस टाइप की सरफेस प्रोवाइड करते हैं, किस टाइप की फ्लोरिंग प्रोवाइड करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ सात में आपसे ये पूछा गया है। तो मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर एक सौ सात के लिए कौन सा आंसर करेक्ट है? काफी लोगों ने आंसर देना शुरू कर दिया है और मुझे लग रहा है इनका आंसर भी सही है। तो यहाँ पर जितने भी आपके ऐसे जगह होती है जहां पे आपको नॉइज की रिक्वायरमेंट नहीं होती है या नॉइजलेस फ्लोरिंग चाहिए होती है, वो आपकी कॉर्क फ्लोरिंग वहां पे हम प्रोवाइड करते हैं, राइट। वुडन फ्लोरिंग जैसा कि आप लोगों को पता होगा जनरली कहाँ प्रोवाइड की जाती है, डांसिंग हॉल्स वगैरह में। लिनोलियम की फ्लोरिंग कहाँ प्रोवाइड की जाती है आपकी, जहां पर आपको जैसे बाथरूम्स हो गई आपकी, किचन हो गया, वहां पे आपकी लिनोलियम की फ्लोरिंग होती है। और ग्लास फ्लोरिंग वहां प्रोवाइडेड होती है जहां आपको ऊपर नीचे का देखने को मिले, तो वहां पे आप ग्लास फ्लोरिंग प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है एक सौ सात का वो है ए। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ, पढ़िए आप, बताइए क्या आंसर आएगा। ध्यान से पढ़ना है, सरकारी ऑप्शन को कोई भी यहाँ पे सही नहीं करेगा। कंसीडर the following statement, आपको कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, उनके बारे में आपसे पूछा गया है। Bricks are soaked in water before use in masonry work. Brick को पानी के अंदर डुबोया जाता है मेसनरी वर्क में यूज करने से पहले। उसके लिए आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, to remove dust, to remove air voids so that they do not absorb water from the cement mortar. आपसे पूछा गया है which of these statements are correct. Good evening Anaita, good evening. Santosh Kumar, मैंने आपसे पहले ही कहा था कि जरूरी नहीं है सरकारी ऑप्शन हमेशा सही हो। आपसे पूछा गया है मेन पर्पस क्या होता है ब्रिक्स को वाटर के अंदर डुबोने का, सोक करवाने का, मेसनरी वर्क के पहले।
तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी। जो मेन पर्पस होता है वो आपका ये होता है कि ताकि वो सीमेंट मोर्टार का मॉइस्चर एब्जॉर्ब ना कर ले, जितना मॉइस्चर उसको रिक्वायरमेंट है, जितना पानी उसको चाहिए, इसलिए उसको पानी के अंदर डुबो के रखा जाता है कुछ टाइम तक, ताकि वो मोर्टार का मॉइस्चर एब्जॉर्ब ना कर ले, जिससे कि क्रैक डेवलप ना हो। तो करेक्ट जो ऑप्शन है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी है। मेन जो पर्पस होता है वो यही होता है। Only C, only C is correct here. Next is question number one zero nine. Question number आप लोगों के सामने है one zero nine. Pradeep, main purpose नहीं लिखा तो भी आपको यही समझना है कि मेनली उसको क्यों उसके अंदर डाला जाता है, ठीक है। एयर वॉइड्स को निकालने के लिए नहीं डाला जाता है, वो इसलिए डाला जाता है ताकि वो उसका मॉइस्चर एब्जॉर्ब ना कर ले। तो बेस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन जो यहाँ पर होगा वो होगा option number D. Next is question number one zero nine. भाई डस्ट कहाँ से रिमूव करते हैं पानी में सोक करके, मुझे ये बताओ आप। ब्रिक को पानी में सोक करके डस्ट रिमूव करते हैं क्या? चलिए question number one zero nine, in brick masonry चार ऑप्शन आपको गिवन है। Mortar strength should match brick strength, mortar strength should exceed brick strength, brick strength should exceed mortar strength, और डी है the strength of masonry and brick are independent. तो क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो नाइन का आपके सामने है। वन ज़ीरो नाइन के लिए लोग आंसर दे रहे हैं, डी आंसर दे रहे हैं। ध्यान से पढ़िए एक बार क्वेश्चन को। In brick masonry mortar strength should match brick strength, mortar strength should exceed brick strength, brick strength should exceed mortar strength, the strength of masonry and brick are independent. यहाँ पर काफी कंफ्यूजन है क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो नाइन के लिए। तो यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो नाइन के लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number A. Mortar strength और ब्रिक की स्ट्रेंथ दोनों स्ट्रेंथ सेम होनी चाहिए, तभी आपकी जो बिल्ड, जो कोई भी स्ट्रक्चर है या कोई भी वॉल है वो आपकी प्रिपेयर हो सकती है, क्योंकि लोड जो आएगा वो दोनों के ऊपर आएगा, तो दोनों आपके इक्वली स्ट्रांग होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। भाई जो लोड आएगा वो दोनों ही इक्वली बियर करने चाहिए, ना तो ब्रिक ही फेल होनी चाहिए ना जॉइंट फेल होना चाहिए, राइट। इसलिए यहाँ पे दोनों की स्ट्रेंथ सेम होनी चाहिए।
<clears throat> चलिए question number one one zero, I think आप लोगों को क्लियर होगा। आप क्वेश्चन नंबर वन जीरो nine सभी को क्लियर है? क्वेश्चन नंबर वन जीरो nine, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है question number one one ten, the minimum depth of foundation for building in clay soil. Clay soil के बारे में आपसे पूछा गया है कि मिनिमम डेप्थ ऑफ फाउंडेशन कितना होना चाहिए। मिनिमम डेप्थ ऑफ फाउंडेशन कितना होना चाहिए आपसे क्ले सॉइल के बारे में पूछा गया है फॉर अ बिल्डिंग। यहाँ पर भी काफी लोगों का कंफ्यूजन है, जो करेक्ट ऑप्शन है वो यहाँ पर है zero point nine to one point six, क्योंकि क्ले सॉइल के अंदर वॉल्यूम चेंजेस की जो कंडीशन होती है वो ज्यादा होती है, इसलिए यहाँ पे जो डेप्थ रखी जाती है वो zero point nine to one point six रखी जाती है। तो जो करेक्ट ऑप्शन है वन वन जीरो के लिए वो है option number A. I think सभी को यहाँ पे क्लियर होगा। चलिए next is question number triple one. Question number triple one, the internal curve of an arch is termed as, the internal curve of an arch is termed as, the internal curve of an arch is termed as. आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, स्पान, हॉन्च, इंट्राडॉज और बैक। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन अभी आपका पहले भी आया था, वहां पर ऑप्शन था सॉफिट, तो intrados is also known as soffit. तो जो आपसे इंटरनल कर्व पूछा गया है वो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा सी। इंट्राडॉज और जो आपका सॉफिट है वो दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर होगा आपके पास सी। चलिए next is question number one one two, एक सौ बारह। क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह, for the construction of domes किस टाइप के स्टोन्स काम में लिए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह में आपसे पूछा गया है। Heavy stones are preferred, lighter stones are preferred, stones are not preferred, both lighter and heavier stones are preferred. तो क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह का आप आंसर बताइए, ये तो सिर्फ आप थिंकिंग से ही बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह का आंसर बताइए, सिर्फ सोच के ही आप इसका आंसर बता सकते हैं।
काफी लोग इसका आंसर सही बता रहे हैं। यहाँ पर लाइटर स्टोन्स को प्रेफर किया जाता है डोम्स के लिए, राइट, क्योंकि हैवी स्टोन्स को प्रेफर करेंगे आप तो ऑलरेडी जो आपकी टॉप मोस्ट स्ट्रक्चर होगी उसके ऊपर यदि आप हैवी स्टोन प्रेफर करेंगे तो विंड लोड के कारण और उसका जो स्ट्रक्चर खुद का वेट हो जाएगा, सेल्फ वेट, वो भी बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो है ऑप्शन नंबर बी। काफी लोगों ने इसका सही आंसर दिया है। चलिए आगे चलते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर आपका है एक सौ तेरह। क्वेश्चन नंबर आपका है एक सौ तेरह। आपसे क्या पूछा गया है? In the design of cinema hall width of tread is taken as. तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ट्रेडर कौन सा पार्ट होता है और राइजर कौन सा पार्ट होता है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए ट्रेड कौन सा पार्ट होता है और राइजर कौन सा पार्ट होता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया श्रवण कुमार। डोम्स मस्जिद के ऊपर होते हैं, बहुत बढ़िया। मस्जिद के ऊपर या मंदिर के ऊपर जो भी आपकी स्ट्रक्चर होती है उसको डोम बोला जाता है। आशिया बोहिर बोल रहे हैं tread on which foot rest, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल सही बोल रहे हैं। ट्रेड आपका ये वाला पार्ट होता है, हॉरिजॉन्टल पोर्शन जो उसकी आ, बोल दे आप, जहां पर आप पैर रखते हैं उसको बोला जाता है ट्रेड, और जो आपका वर्टिकल पोर्शन होता है उसको बोला जाता है आपका राइज। और जो बाहर की तरफ पोर्शन निकला रहता है, यहाँ पे कुछ इस टाइप की स्ट्रक्चर बनी होती है, इस पोर्शन को बोलते हैं क्या, नोजिंग, राइट। तो आपसे पूछा गया है सिनेमा हॉल के अंदर कितना ट्रेड का डायमेंशन रखा जाता है, तो पच्चीस से तीस सेंटीमीटर या कि यानी कि ढाई सौ से तीन सौ एम एम। तो करेक्ट जो ऑप्शन है वो यहाँ पर है ए। एक सौ तेरह का जो करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे ए है। काफी लोगों ने इसका आंसर दिया है लेकिन कुछ ही लोगों का सही है। पचास सेंटीमीटर का मतलब कितना हो गया, पॉइंट फाइव मीटर, बहुत ज्यादा हो गया भाई, इतना भी प्रोवाइड नहीं करते ट्रेड सिनेमा हॉल्स में। आप लोग काफी बार गए होंगे तो आपने देखा होगा पॉइंट फाइव मीटर का मतलब कितना हो गया, बहुत ज्यादा हो गया, इतना प्रोवाइड हम नहीं करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो एक सौ तेरह का है ए। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, The position of brick cut to form angles other than the right angles in the plan is known as. The position, ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन को, आपसे क्या बोला गया है? आपसे बोला गया है the position of brick cut to form angles other than right angle in plan. Brick को काटा गया है लेकिन राइट एंगल में नहीं काटा गया है, और प्लान में आपको देखने पर वो क्या दिखेगा ये आपसे पूछा गया है। Question number one one four, question number one one four. अरे क्वीन क्लोजर कहाँ होता है भाई? क्वीन क्लोजर तो बिल्कुल गलत आंसर है। आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो यहाँ पे होगा स्क्विंट क्लोजर। क्वीन क्लोजर तो सिंपली आपकी जो बिग ब्रिक है उसको लॉन्गिट्यूडनली काट दिया गया, ये होता है आपका क्वीन क्लोजर। तो ये कहाँ से हो रहा है ऑप्शन? और किंग क्लोजर आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा कि ब्रिक की यहां से ये वाली विड्थ और यहां से ये वाली विड्थ, इसको दोनों को मिला दो तो ये आपका क्या बनता है, किंग क्लोजर। ये होता है आपका किंग क्लोजर। और स्क्विंट क्लोजर कुछ आपका इस टाइप का हो गया, कुछ इस टाइप का आपका हो गया स्क्विंट क्लोजर। ये आपका हो गया मीटर क्लोजर, कुछ इस टाइप का ये होता है आपका मीटर क्लोजर। ठीक है, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो एक सौ चौदह का क्या है, डी। चलिए आगे चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह। क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह अब आपसे पूछ लिया गया है रेजिडेंशियल बिल्डिंग का। तो काफी लोग कमेंट में डाल रहे थे, मैंने उनका कमेंट इसलिए नहीं पढ़ा क्योंकि मुझे पता था क्वेश्चन आगे आने वाला है रेजिडेंशियल बिल्डिंग का। चलिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है the minimum width of tread without nosing, ध्यान रखना विदाउट नोजिंग आपसे पूछा गया है। For staircase of residential building shall be, staircase के लिए आपकी बिल्डिंग के लिए पूछा गया है विदाउट नोजिंग, जो ट्रेड की वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, ये आपसे पूछा गया है।
ध्यान से पढ़िए, क्वेश्चन के अंदर जो आंसर्स दिए गए हैं काफी नियरेबल दिए गए हैं, तीन ऑप्शन, तो एक सौ पचास, एक सौ नब्बे और दो सौ। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपके पास होगा एक सौ पंद्रह का सी, दो सौ एम एम की डायमेंशन रखी जाती है फॉर रेजिडेंशियल बिल्डिंग, राइट। तो एक सौ पंद्रह का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है सी, डी नहीं है। रेजिडेंशियल बिल्डिंग के अंदर हम तीन सौ एम एम प्रोवाइड नहीं करते हैं, श्रवण कुमार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह, क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह आप लोगों के सामने है। The minimum depth of reinforced bond provided as strengthening arrangement in masonry building is. एक सौ पंद्रह का सी करेक्ट ऑप्शन है, बताया तो अभी दो सौ एम एम। चलिए आपसे क्वेश्चन नेक्स्ट पूछा गया है क्वेश्चन नंबर एक सौ छब्बीस। क्लियर है सभी को क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह? आगे चले, क्या क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह क्लियर है? भाई दो सौ पचास तो ऑप्शन में ही नहीं है ना, तो आपको वो भी तो मार्क करना पड़ेगा जो ऑप्शन के अंदर है, क्वेश्चन पेपर के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए यहाँ पे हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह, the minimum depth of reinforced bond provided as strengthening arrangement in masonry building. Masonry building के अंदर हम रिइंफोर्सिंग बार जो डालते हैं उसकी जो डेप्थ है वो कितनी होनी चाहिए, ये आपसे पूछा गया है, राइट। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है ए सेवेंटी फाइव एम एम। इसमें ऐसा कुछ एक्सप्लेन करने लायक नहीं है, मेमोरी करने का डेटा है, आपको याद रखना है पिचहत्तर एम एम। चलिए एक सौ सोलह का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ए, लेकिन ये क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए मैंने आप लोगों के लिए क्वेश्चन डाल दिया, हो सकता है दोबारा रिपीट हो जाए। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह आप लोगों के सामने है, पढ़िए और बताइए क्या नंबर, क्या आंसर होना चाहिए क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह का। According to N B C, National Building Code twenty sixteen, the slope of a ramp in the building shall not exceed. Again ये क्वेश्चन आपका कई बार आया हुआ है, क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह आपसे पूछा गया है एन बी सी के तहत या एन बी सी के अनुसार किसी भी बिल्डिंग के लिए रैंप की वैल्यू किससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए। आपका बिल्कुल कोड बेस्ड डेटा है ये।
बिल्कुल ये डिप्लोमा, डिग्री, एई, जेई दोनों के लिए यूजफुल है, क्योंकि क्वेश्चन जो होते हैं इन एग्जाम्स के अंदर रिपीट रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं। यूपी का कोई एग्जाम हो रहा है उसमें आए हुए क्वेश्चन राजस्थान में पूछ लिए, राजस्थान के एग्जाम हो चुका तो यूपी में वो क्वेश्चन पूछ लिए, तो रिपीटेड ही क्वेश्चन इधर उधर घूमते रहते हैं। तो ये जो क्वेश्चंस है दोनों के लिए एज वेल एज यूजफुल है। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए। तो जिन भी लोगों ने एक सौ सत्रह का ए ऑप्शन दिया है उनका सही है। विवेक शर्मा ने यहाँ ए दिया है, सुभाष ने भी ए दिया है, नीरज कुमार ने बी दिया है और नव्या ने भी बी दिया है। तो जो करेक्ट ऑप्शन है one in twelve. Bhanu Pratap Singh, जब भी कोई वैकेंसी आएगी आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। यहाँ पर आपका वैकेंसी का जैसे ही आता है वीडियो डाल दिया जाता है। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह। क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह, part of brick which has half header face and half stretcher face is known as. Question number एक सौ अठारह आप लोगों के सामने है, गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी हमने इससे पहले डिस्कस किया है ये। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह के बारे में बताइए, बिल्कुल भी गलत आंसर नहीं देना है यहाँ पे किसी को। अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया है क्वेश्चन, फिर भी काफी लोग गलत बता रहे हैं। Half header face and half stretcher face, half header face and half stretcher face, अभी डायग्राम बताया था फिर भी आप लोग गलत आंसर बता रहे हैं। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा किंग क्लोजर। क्वीन क्लोजर तो सिंपल लॉन्गिट्यूडनली ब्रिक को काट दिया जाता है, तो ये जो आपका पोर्शन बना है इसको बोलते हैं आप queen closure, right. King closure आपको बोला गया है, मतलब आपकी ये ब्रिक है पूरी और यहां से इसका हाफ स्ट्रेचर फेस लिया और हाफ हेडर फेस लिया, इन दोनों को मिला दिया, तो जो पोर्शन बना आपका वो होता है आपका किंग क्लोजर। ये होता है आपका किंग क्लोजर। तो कंफ्यूज क्यों हो रहे हो आपसे? क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह में यही पूछा गया है, half header face and half stretcher face is known as. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह का वो है बी। ठीक है, तो जो किंग क्लोजर आंसर दे रहे हैं उन लोगों के लिए सही है ये ऑप्शन, और जो क्वीन क्लोजर बोल रहे थे वो गलत जवाब दे रहे हैं।
ठीक है, आगे चलते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर आपका है एक सौ उन्नीस। क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ उन्नीस, I think clear होगा क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह। आगे चले, क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह क्लियर है, आगे चले। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्नीस आप लोग के सामने है। Bessemer process is used for the manufacture of, ये आपका मिसलेनियस पार्ट चालू हो गया है, यहाँ से मिसलेनियस पार्ट यहाँ से चालू हो गया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्नीस आप लोगों के सामने है, मुझे बताइए क्या करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए इसके लिए, बताइए क्या ऑप्शन होगा यहाँ पे। अभी तक यहाँ पे किसी ने भी मुझे करेक्ट ऑप्शन नहीं दिया है। यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन है वो है सी, स्टील। बेसेमर प्रोसेस को जो काम में लिया जाता है स्टील के मैन्युफैक्चरिंग में काम में लिया जाता है। कहाँ से मैन्युफैक्चर होता है? पिग आयरन से मैन्युफैक्चर होता है। बिल्कुल बस थोड़ी देर में ये क्लास हमारी कंप्लीट हो जाएगी, दस पंद्रह मिनट और। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है एक सौ उन्नीस का वो है C, Bessemer process is used for the manufacture of steel. Next is question number one twenty. Question number one twenty, mastic asphalt is normally used for. बहुत ही इजी क्वेश्चन, किसी का भी यहाँ पे क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, किसी का भी ये क्वेश्चन यहाँ पे गलत नहीं होना चाहिए। Mastic asphalt is normally used for, सभी को पता होगा ये। क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, एक सौ अठारह तो कब का गया। Mastic asphalt is normally used for, आप लोगों को पता होगा मैस्टिक एस्फाल्ट कहाँ पे काम में आता है आपका, बिटुमिनियस पेवमेंट, फ्लेक्सिबल पेवमेंट में। तो किसके लिए काम में आता है? वाटर प्रूफिंग में। अभी लोगों को सही होना चाहिए ये ऑप्शन एक सौ बीस का बी। पता नहीं कहाँ फायर प्रूफिंग बता रहे हैं। चलिए next is question number one twenty one. Question number one twenty one, In the fractional distillation of crude oil, the component of crude which do not evaporate is. Fractional distillation कर रहे हैं हम क्रूड ऑयल का, तो इनमें से कौन सा कंपोनेंट क्रूड का इवेपोरेट नहीं होता है, ये आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस में। तो जल्दी से बताइए यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा एक सौ इक्कीस के लिए। अखिलेश मौर्य थोड़ा पीछे चल रहे हैं आप। आपसे पूछा गया है कौन सा कंपोनेंट इवेपोरेट नहीं होता है, तो यहाँ पे जो इवेपोरेट नहीं होता है वो इवेपोरेट बिटुमिन नहीं होता है, ठीक है। बाकी के जो तीनों ऑप्शन है वो इवेपोरेट हो जाते हैं। तो जो करेक्ट ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस के लिए वो है आपके पास सी। चलिए आगे चलते हैं question number एक सौ बाईस। Question number एक सौ बाईस आप लोगों के सामने है। Acoustic roof is related with, acoustic roof is related with आपसे ये पूछा गया है। अकॉस्टिक का मतलब जहां पे अकॉस्टिक आ गया आप सीधे के सीधे क्या जाएंगे वहां पे, साउंड पे। बहुत सही, काफी लोगों ने इसका आंसर सीधे ही मार्क कर दिया, बिल्कुल सही। ये टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन नहीं है। जहां पे अकॉस्टिक आ गया वहां पर आप सीधे जाएंगे साउंड पे। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ बाईस के लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो है सी, साउंड प्रूफ। बहुत बढ़िया। Next is question number one twenty three. Question number one twenty three, Bakelite is an, Bakelite is an आपसे पूछा गया है। बेकेलाइट जो होता है वो क्या होता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, insulator, semiconductor, high resistance conductor और डी है लो रेजिस्टेंस कंडक्टर। बेकेलाइट के बारे में आपसे पूछा गया है क्या होता है बेकेलाइट। क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस। काफी लोग ए दे रहे हैं, काफी लोग बी दे रहे हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है बेकेलाइट is an insulator, क्योंकि बेकेलाइट के आपने देखा होगा स्विचेस बनते हैं, राइट। तो यहाँ पे जो बेकेलाइट है वो क्या है आपका, इंसुलेटर है, इसलिए वहां पे उसके स्विचेस बनते हैं। तो बेकेलाइट is an insulator. तो करेक्ट ऑप्शन क्या है एक सौ तेईस का, वो है ए। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ चौबीस। Next question is question number one twenty four. Which metals are called noble metals due to naturally occurring pure metal and are stable on their own? आपसे बोला गया है कि चारों ऑप्शन में से कौन से मेटल नोबल मेटल है और due to naturally occurring metal है और स्टेबल है, खुद ही खुद ही स्टेबल है वो।
क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस के लिए क्या ऑप्शन आना चाहिए? देखिए जो अभी हम क्वेश्चन कर रहे हैं ये आपका मिसलेनियस पार्ट में है, कभी कभी पूछ लिया जाता है, इसलिए इसके पांच सात क्वेश्चन मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस के लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number B, gold and silver. देखिए गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम तीनों ही आपके क्या है, नोबल मेटल्स है, लेकिन आपसे लास्ट कंडीशन भी दी गई है स्टेबल ऑन their own. तो स्टेबल कौन कौन से हैं यहाँ पे, गोल्ड और सिल्वर अकेले, ये किसी से रिएक्शन यहाँ पे नहीं करते हैं। तो एक सौ चौबीस में जो है बी करेक्ट है, उन्हें स्टेबल होने के लिए किसी से रिएक्शन नहीं करनी पड़ती है, वो खुद ही स्टेबल होते हैं। तो जो करेक्ट ऑप्शन था वो है ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे चलते हैं question number one twenty five. Question number one twenty five सोम में भी पढ़ा जाता है ये चीज, तो यहाँ पर ये चीज आपकी गलत नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ पच्चीस आप लोगों का सभी का सही आना चाहिए। क्या कह रहा है question, carbon content of steel is increased. यदि कार्बन कंटेंट स्टील का इंक्रीज कर दिया जाता है तो which of the following parameter of steel will be reduced. तो स्टील का कौन सा पैरामीटर रिड्यूस कर जाता है ये आपसे पूछा गया है। इस टाइप के क्वेश्चन सोम में भी डील होते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे भी डील होते हैं। तो आप लोगों को बताना है कार्बन कंटेंट इंक्रीज करने से क्या या कौन सी प्रॉपर्टी डिक्रीज कर जाएगी। कार्बन कंटेंट इंक्रीज करने से ब्रिटलनेस बढ़ती है, ब्रिटलनेस बढ़ती है, स्ट्रेंथ बढ़ती है, हार्डनेस बढ़ती है, रिड्यूस क्या होती है, डक्टिलिटी, राइट। तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है, डी। बिल्कुल श्रवण कुमार, ये सभी का सही होना चाहिए, लेकिन फिर भी एक दो ऐसे मिल जाएंगे जिनका ये आंसर गलत होगा। तो यहाँ पे मुझे मिल गए हैं, कौशल कुमार ने आंसर दिया है ए, बाकी सबके आंसर अभी तक डी आ रहे थे, लेकिन एक दो ऐसे हो जाते हैं जिनका आंसर गलत हो जाता है। ब्रिटलनेस बढ़ती है, स्ट्रेंथ भी बढ़ती है, हार्डनेस भी बढ़ती है, क्योंकि जैसे ही आप कार्बन कंटेंट इंक्रीज करेंगे आपको मिलेगा कास्ट आयरन टाइप, ठीक है। तो कास्ट आयरन की ब्रिटलनेस ज्यादा होती है माइल्ड स्टील से, स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, हार्डनेस भी ज्यादा होती है, लेकिन डक्टिलिटी कम होती है। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आप लोगों के सामने प्लास्टिक का कुछ क्वेश्चन है, पढ़िए इसके लिए क्या करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए ये आपसे पूछा गया है। सिंपल क्वेश्चन है।
Question number one twenty six, plastic can be broadly classified as, plastic can be broadly classified as, पहला ऑप्शन है monomers and polymers, B option है थर्मोसेटिंग एंड थर्मोप्लास्टिक, सी है सॉफ्ट एंड हार्ड और डी है इलास्टिक एंड रिजिड। तो जिन लोगों ने भी मिसलेनियस का पार्ट पढ़ा होगा, कहीं पर भी आपने पढ़ा होगा कि प्लास्टिक को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, थर्मोसेटिंग और थर्मोप्लास्टिक। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर है एक सौ छब्बीस का, वो क्या है, बी। चलिए यहाँ पे सभी ने ही ऑलमोस्ट सही आंसर दिया है क्वेश्चन नंबर एक सौ छब्बीस का। बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस। काफी अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस, काफी बार पूछा गया है आपके प्रीवियस एग्जाम्स में, राइट। तो यहाँ पर जो करेक्ट पढ़िए क्वेश्चन को क्या कह रहा है, फॉर मैन्युफैक्चरिंग कलर्ड ग्लास, यदि आपको कलर्ड ग्लास को मैन्युफैक्चर करना है the colouring pigments are added in the glass at the stage of. जैसा कि आपने देखा होगा कहीं पर ट्रांसपेरेंट बॉटल होती है और कहीं पर कलर बॉटल होती है, कलर्ड बॉटल कहीं ग्रीन होती है कहीं रेड होती है। तो आपसे वही पूछा गया है कि यदि कोई बॉटल आपकी अलग अलग कलर की है तो उसके अंदर कलरिंग पिगमेंट किस स्टेज में ऐड किए जाते हैं जिससे उसका बॉटल का कलर चेंज हो जाता है। रोहित ओझा कह रहे हैं बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तो आंसर बताइए क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस का। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस का आंसर बताइए यदि बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं तो। <clears throat> जिन्होंने भी इसका बी ऑप्शन दिया है उनका गलत है, जिन्होंने सी ऑप्शन दिया है उनका सही है। मेल्टिंग वाली स्टेज के अंदर हम कलरिंग पिगमेंट ऐड करते हैं जिससे कि उसका कलर चेंज हो जाता है और हमें बॉटल का कलर वो देखने को मिलता है जो पिगमेंट हमने ऐड किया है, राइट। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है एक सौ सत्ताईस का वो है सी। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है एक सौ सत्ताईस का वो है सी। आगे हम डील करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका है एक सौ अट्ठाईस। Question number एक सौ अट्ठाईस, streak of a mineral is, streak of a mineral is, ये आपसे क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है और चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। ये इस टाइप के क्वेश्चन यदि आपको ध्यान हो तो हम जो ज्योग्राफिकल लैब होती थी वहां पे डील करते थे, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आपका लिया गया है वहां से। Its appearance is diffuse light as obtained by rotating it, colour of the powder of a coloured mineral as obtained by rubbing it on a porcelain plate. C option है its appearance is thin section as seen under a polarizing microscope, और डी है नन ऑफ these. तो बताइए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस के लिए कौन सा करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए। तो यहाँ पर काफी लोगों ने आंसर दिए हैं, श्रवण कुमार कह रहे हैं पता नहीं, और बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे जो ऑप्शन दिया है वो दिया है बी। तो यहाँ पर जिन्होंने भी बी ऑप्शन दिया है उनका ऑप्शन करेक्ट है। पोर्सलिन प्लेट के ऊपर यदि आप उस मिनरल को रब करते हैं तो उसका कलर यहाँ पे शो होता है, ठीक है। पोर्सलिन प्लेट के ऊपर यदि आप उसको रब करते हैं तो उसका कलर शो होता है, इसी को ही स्ट्रीक ऑफ मिनरल बोला जाता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है एक सौ अट्ठाईस का वो है बी। चलिए नेक्स्ट और आज का last question, question number one twenty nine आप लोगों के सामने है, और मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस के लिए क्या आंसर आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस आपकी स्क्रीन पर है, आज का लास्ट क्वेश्चन। बाकी के क्वेश्चन हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे आपके सैटरडे को। कल आपकी जो सीरीज है तूफानी सीरीज का डे है फ्राइडे छह बजे, फिर मिलेंगे एसएससी जेई के नेक्स्ट पेपर के साथ। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस आप लोगों के सामने है, बताइए फटाफट से क्या आंसर होगा। The process in which glass is subjected to heating and slow cooling. आपसे उस प्रोसेस का नाम पूछा गया है जहां पर हीटिंग और स्लो कूलिंग होती है फॉर the glass. <clears throat> बिल्कुल साइड हो गए श्रवण कुमार। बताइए क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस का क्या ऑप्शन सही होगा। काफी लोगों ने इसका आंसर देना शुरू कर दिया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस के लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो है एनीलिंग। एनीलिंग एक प्रोसेस होता है जिसके अंदर आपकी ग्लास की स्लो कूलिंग होती है और हीटिंग होती है। उस प्रोसेस को क्या नाम दिया जाता है? एनीलिंग। और पास्चराइजेशन से तो आप लोग क्लियर ही होंगे, जो आपको पैकेज्ड मिल्क मिलता है वो आपका क्या है? पास्चराइजेशन का एग्जाम्पल है, राइट। क्रैकिंग एंड कास्टिंग से भी आपको पता होगा, जितने भी आपके मोल्टन होते हैं लिक्विड्स, लिक्विड स्टेज में जितने भी आपके मटेरियल होते हैं उनको आपको किसी भी कास्ट में डाला जाता है, मोल्ड में डाला जाता है, उसके बाद जो स्ट्रक्चर बनती है उस प्रोसेस को बोलते हैं आपका कास्टिंग। क्रैकिंग से आप सभी लोग विज्ञ होंगे, क्रैकिंग किसको बोला जाता है। तो एक सौ उनतीस के लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी। चलिए आज के लिए धन्यवाद, कल फिर मिलेंगे आपका तूफानी सीरीज के साथ एसएससी जेई का नेक्स्ट पेपर, और परसों हम बीएमसी के साथ वापस मिलेंगे शाम छह बजे। Thank you everyone.